हेलो फ्रेंड्स, आइए हम लोग Strength of Material में टोर्सन ऑफ शाफ्ट के अंदर बहुत सारे इक्वेशन, डेराइवेशन और ये सब हम लोग पढ़ चुके हैं और आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं Hollow और Solid Shaft का कंपैरिजन। ठीक है, हमने Strength of the shaft निकाला था और हमने बताया था कि दो इक्वेशन है, जब इसको हम पकड़ते हैं तो Strength निकलता है और इसको पकड़ते हैं तो स्टिफनेस निकलता है। ठीक है, बट अब हमने लास्ट, जस्ट लास्ट वीडियो में कंपेयर किया था सॉलिड और Hollow Shaft. कोई पूछता है कि Solid Shaft स्ट्रांग होगा कि Hollow Shaft होगा, but what will be the condition. Condition क्या होगा कि बाई Strength आप चेक कर रहे हैं या बाई वेट। हमने लास्ट वीडियो में बाई Strength इसको चेक किया था। जब चेक किया था तो हमने देखा था कि ये जब आपने जस्ट मैं एक रिमाइंड करा दूं कि आपने देखा था कि आपने Solid Shaft के लिए टॉर्क निकाला, Hollow Shaft के लिए निकाला और सेम कंडीशन में ये हमने निकाला था ये कंडीशन। ठीक है ना, ये कंडीशन क्या है कि Hollow Shaft is 1.44 times stronger than the Solid Shaft. ये Strength वाइज ये निकला था। आज हम लोग देखेंगे, कंपेयर करेंगे बाई वेट। ठीक है ना, बाई वेट में भी हम लोग ये मान करके चलते हैं comparison of solid and hollow shaft by weight आज का टॉपिक है। तो इसमें बाई वेट में भी जब हम निकालेंगे, ठीक है ना, ये दूसरा देखिए, ये बाई वेट जब आप निकालते हैं इसको भी, ठीक है ना, तो बाई वेट जब निकालेंगे तो यहाँ भी हम ये एज्यूम करके चलते हैं। क्या एज्यूम करके चलते हैं कि सेम लेंथ है, ठीक है ना, लेंथ दोनों का सेम है, सेम लेंथ है, ठीक है ना, मटेरियल सेम है, ठीक है ना, and torque applied to both shaft is same, that means कि T H equal to T S, ठीक है ना। तो यदि T H equal to T S है तो हमारा शियर स्ट्रेस भी, मैक्सिमम परमिसिबल शियर स्ट्रेस भी क्या होगा, सेम होगा, ठीक है ना, मैक्सिमम शियर स्ट्रेस भी आपका क्या होगा, सेम होगा। तो अब आइए हम लोग निकालते हैं कि वेट ऑफ द शाफ्ट। तो अब वेट जब निकालेंगे तो ये क्या हो गया, डब्ल्यू एच Hollow Shaft का वेट अपॉन Solid Shaft का वेट। अब इसका जब हम वेट निकालेंगे तो वेट क्या होता है, मास इंटू ग्रेविटेशनल फोर्स। तो चलिए हम लिख देते हैं एक बार, और G upon M S into G, तो ये जी तो दोनों के लिए सेम होगा, ठीक है ना, तो ये जी और जी कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। Hollow Shaft के लिए मास क्या होगा, रो इंटू वॉल्यूम, ठीक है ना, और यहाँ भी क्या हो गया, रो इंटू वॉल्यूम, ठीक है ना, ये Hollow के लिए हो गया और ये सॉलिड के लिए हो गया, लेकिन ये रो तो दोनों के लिए सेम होगा, ठीक है। अब देखिए वॉल्यूम, वॉल्यूम क्या होता है, एरिया इंटू लेंथ, ये किसका है, Hollow का, और इधर एरिया इंटू लेंथ किसका होगा, सॉलिड का। तो यहाँ भी देखिए ये लेंथ भी दोनों का सेम है, क्योंकि कंडीशन आपने लेकर के चला है कि सेम लेंथ है। तो अब बच क्या गया, एरिया, दैट मीन्स कि area of solid shaft upon area of hollow shaft. Area of solid shaft आप निकालेंगे, sorry area of hollow shaft and area of solid shaft. तो एरिया ऑफ Hollow शाफ्ट क्या हो जाएगा, pi upon four D H to the power four minus D H to the power four, sorry sorry area है ना, तो pi upon four D H square minus D H square, ये हमने I P निकालने लगा, ठीक है ना, क्योंकि दिमाग में अभी वही चल रहा है सब कुछ, polar moment of inertia, area, ये सब। तो इस सॉलिड शाफ्ट का क्या होगा, pi upon four D S का स्क्वायर, तो pi upon four pi upon four cancel हो गया, और ये क्या बचा, डी एच का square minus D H square upon D S का स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपने मान करके चला है, क्या मान कर चला था, N equal to D H upon small D H, outer diameter और इंटरनल डायमीटर, ठीक है ना। यहाँ पे आप एन क्या मान कर चले हैं, D H upon small D H, ठीक है। तो यहाँ पे capital D H equal to क्या हो जाएगा, N into small D H, that means कि यहाँ पे डी क्या हो जाएगा, डी एच की जगह पे एन स्क्वायर, दैट मीन्स कि W H upon W S निकाल रहे हैं, ये क्या है, W H upon W S, तो N square into D H square minus D square H upon D S का स्क्वायर, डब्ल्यू एच अपन इधर डब्ल्यू एस है, तो W H upon W S equal to N square minus one into D square H upon D S का स्क्वायर। ये इक्वेशन नंबर वन मान करके अभी चलिए, ठीक है। दूसरा कंडीशन क्या बोल रहा है आपको, दूसरा कंडीशन ये बोला है कि torque applied on both shaft is same, ठीक है ना। Torque on solid shaft is equal to torque applied maximum on hollow shaft, ठीक है ना। ये हम एज्यूम करके चले हैं। तो ये मैक्सिमम टॉर्क इस पे क्या होगा, tau into pi upon sixteen D S का क्यू, और इधर क्या हो जाएगा, tau into pi upon sixteen और D to the power four H minus D to the power four H upon capital D H.
यहाँ ध्यान दीजिए, ये जस्ट हमने ये कैसे निकाला है अभी बताने की ज़रूरत तो नहीं है, ठीक है ना, बताने की ज़रूरत है तो मैं एक बार बता देता हूँ, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। देखिए torque upon I P equal to क्या था, टाउ अपन आर। तो ये टॉर्क जब आप निकालेंगे तो tau upon R into I P, और ये टाउ तो अपने जगह पे हो जाएगा, आई पी का क्या होगा, pi upon sixty four D to the power four और अपन डी बाई टू, तो ये क्या हो जाएगा, सॉरी ये थर्टी टू पोलर मोमेंट है ना, आई पी तो थर्टी टू, तो ये क्या हो जाएगा tau into pi upon sixteen D Q, ठीक है। और इसी को हमने Hollow के लिए निकाल लिया यहाँ पे, ठीक है ना। तो ये दोनों क्या हो गया, कैलकुलेट हो गया। अब यहाँ पे ये देखिए, तो ये पार्ट और ये पार्ट कैंसिल हो गया, तो डी एस का क्यू इक्वल टू, अब यहाँ भी डी एच इक्वल टू यहाँ पे आपको मालूम है, ठीक है ना, ये आपने निकाला है, तो यहाँ पे कैपिटल डी एच के जगह पे N to the power four small d h to the power four into D to the power four h upon capital D H निकाल सकते हैं। यहाँ डी एच के जगह पे एन स्मॉल डी एच रखेंगे, ठीक है ना, तो ये क्या हो जाएगा डी एस का क्यू और यहाँ पे N to the power four minus one upon N, और ये डी एच से डी एच कैंसिल होगा तो क्या हो जाएगा डी एच क्यू होगा कि नहीं। और यहाँ पे ये जो वेट वाला इक्वेशन निकाले थे, यहाँ डी एस का स्क्वायर चाहिए हमको, तो यहाँ पे डी एस स्क्वायर निकालेंगे तो कैसे निकलेगा, ये डी एस निकालिए तो क्या हो जाएगा N to the power four minus one, ठीक है ना, वन टू द थ्री, और यहाँ पे N to the one by three into D H, ये निकलेगा कि नहीं। इसको स्क्वायर कर दें हम, डी एस का स्क्वायर क्या हो जाएगा N to the power four minus one upon N, ऐसे कर लें हम, तो क्या हो जाएगा two by three into D H, ये इक्वेशन नंबर मान लीजिए टू। पुटिंग दिस इक्वेशन, ठीक है ना, यहाँ पे जो आपने W H by W S निकाला था, ठीक है ना, तो putting the value of D S, यहाँ हम लिख सकते हैं putting the value of D S square from equation two, ये जो आपने निकाला यहाँ पे डी एस का वैल्यू हम रखने जा रहे हैं, तो ये क्या हो जाएगा W H upon W S, ठीक है ना, ये एन स्क्वायर माइनस वन, ठीक है, ये डी स्क्वायर एच, और ध्यान दीजिए जब स्क्वायर किए हैं तो यहाँ भी स्क्वायर आएगा, ठीक है, तो डी स्क्वायर एच और डी एस स्क्वायर का वैल्यू क्या हो जाएगा N to the power four minus one upon N, two by three into D square H, ये रख सकते हैं। ये जब जैसे ही आपने रख दिया, ठीक है ना, तो ये क्या हो गया अब आपका W H by W S, ठीक है ना, ये कैंसिल होगा डी स्क्वायर एच और डी स्क्वायर एच, यहाँ देखिए ये कैंसिल हो गया, ठीक है। ये कैंसिल होने के बाद ये अब आपका क्या बचेगा, ये n to the power four और ये एन स्क्वायर माइनस वन है, ठीक है। तो इसको ये देखिए कि क्या कहीं कैंसिल हो सकता है क्या, ठीक है ना, ये कैंसिल करने की कोशिश कीजिए और नहीं होता है तो डायरेक्ट लिख लीजिए। तो डायरेक्ट लिखेंगे तो डी स्क्वायर एच और डी स्क्वायर एच तो कैंसिल हो ही गया है, ठीक है ना, और ये एन इधर बच गया था, ठीक है। तो यहाँ से आप, ठीक है, अब यहाँ से कोई भी जो है आप इसको ऊपर ले लीजिए तो क्या हो जाएगा, n square minus one into n to the power two by three तो है ही, और इधर n to the power four minus one two by three. अब इसको चाहें तो आप ब्रेक कर सकते हैं, नहीं भी ब्रेक करें तो आप एक चीज़ तो अब आप समझ गए कि n इक्वल टू क्या है, capital D H upon D H. तो ये n जो है हमेशा ग्रेटर देन वन होगा ही होगा, नहीं होने का कोई सवाल ही नहीं है, ठीक है ना। और n इक्वल टू वन हो जाएगा तब तो आपका सॉलिड शाफ्ट हो जाएगा, ठीक है, ये हमेशा ग्रेटर देन वन होगा। तो कोई भी n का एक वैल्यू ले करके आप टेस्ट कर लीजिए, ठीक है ना, कि let n equal to two, तो जब n इक्वल टू टू आप रखेंगे तो डब्ल्यू एच अपान ये डब्ल्यू एस जो आपका निकल करके आएगा ये फोर माइनस वन, ठीक है ना, ये क्या हो जाएगा four minus one into two to the power two by three, और ये आपका टू, दैट मीन्स कि sixteen minus one fifteen, sixteen minus one तो फिफ्टीन हो जाएगा। इसको आप जब सॉल्व करेंगे तो you will get zero point seven eight, ठीक है ना। दैट मीन्स कि जो डब्ल्यू एच निकला आपका, ठीक है ना, यहाँ पे अब जब हम फाइनली लिखने की लिखना चाहें W H upon W S, that means कि यहाँ पे W H upon W S निकला आपका जीरो पॉइंट सेवन एट, ठीक है। तो यहाँ से यदि आप देखिएगा इसको, ठीक है ना, ये Hollow Shaft और सॉलिड शाफ्ट को बाई वेट जब हम कंपैरिजन किए तो डब्ल्यू एच इक्वल टू क्या लिखेंगे आप, zero point seven times of W S. कहने का मतलब क्या है कि ये जो Hollow Shaft है, Hollow Shaft है वह सॉलिड शाफ्ट का पॉइंट सेवन परसेंट होगा। दैट मीन्स कि थर्टी परसेंट जो है वेट आपका कम होगा, किसका, Hollow Shaft का, फॉर दी सेम टॉर्क। तो यदि सेम टॉर्क ट्रांसमिट करना हो तो सॉलिड के बजाय हम Hollow क्यों नहीं यूज करें, क्योंकि वहाँ पे थर्टी परसेंट की लगभग सेविंग हो रही है आपको। दैट मीन्स कि वेट जो है यहाँ पे यदि हम लिखना चाहें इसका, तो weight of hollow shaft Hollow shaft will be less, will be less for the same torque, same length, same material, same shear stress, ठीक है ना। और जब हमने Strength में भी देखा था, Strength से भी कंपेयर किया था, तो Strength में भी हमने देखा था कि ये hollow shaft is more stronger than the solid shaft. तो ओवरऑल इन नटसेल कंक्लूजन में हम लिखना चाहें यहाँ पे, तो अब हम कंक्लूजन सिर्फ एक ही चीज़ लिखेंगे कि hollow shaft is more economical, hollow shaft is more and more economical, दो बार लिख रहे हैं ताकि आपको याद रहे, इकोनॉमिकल, ठीक है। तो इस तरह से आपने देखा कि कैसे हमारा जो है Hollow Shaft इकोनॉमिकल है, क्योंकि हमने यहाँ पे आपको T H upon T S भी निकाल करके दिखा दिया, ठीक ना, जो कि आपका कितना आ रहा है 1.4, दैट मीन्स कि hollow shaft is stronger than the solid shaft. और यहाँ वेट से भी आपने देख लिया कि W H upon W S, ठीक ना, that means 0.7, that means कि Hollow Shaft का वेट जो है 0.7 ऑफ Solid Shaft है, दैट मीन्स कि hollow shaft is more economical in both condition, either you compare by strength, either you compare by strength और बाई वेट, कैसे भी आप कंपेयर करेंगे तो Hollow Shaft ही जो है इकोनॉमिकल है। और ये कंडीशन प्रूफ हो गया। तो आप देखते भी होंगे कि ज़्यादातर कहीं इलेक्ट्रिक पोल भी जनरली Hollow Shaft ही रहता है, आपका ट्रांसमिशन शाफ्ट भी Hollow रहता है, इवन जिस शाफ्ट के ऊपर पुली माउंट होता है वो भी जनरली Hollow रहता है। तो मैक्सिमम जगह हम लोग Hollow Shaft यूज करते हैं for the purpose of economical condition, ठीक है। टेक्निकली चूँकि Hollow Shaft स्ट्रांग है तो इकोनॉमिकली फिजिबल भी है और फ़ायदेमंद है, ठीक है। तो इस तरह से आपने इस लेक्चर को बहुत अच्छे से समझा, इसके लिए आपको धन्यवाद, क्योंकि हर व्यक्ति हर चीज़ नहीं समझ सकता है, आपने समझा तो आपने लाइक भी किया इस वीडियो को और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और यूं ही मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।